फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, हुआ ये कि जब आज किचन में मैं खाना बनाने जा रही थी तो मेरी बेटी ने कहा, मम्मा, अंडे का आज फंडा बनाकर खिलाइए। फिर मुझे लगा अंडा करी तो हम हमेशा ही बना लेते हैं, तो आज मैंने कुछ टेस्टी सा ट्राई किया, जो कि है anda do pyaza की रेसिपी। जब ये anda do pyaza मैंने बनाया तो सबको इतना पसंद आया, इतना टेस्टी और ज़बरदस्त बना। मैंने सोचा क्यों ना इसकी वीडियो डाली जाए और ये रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। फ्रेंड्स, anda do pyaza बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें अंडे को पहले फ्राई करना है, तो हार्ड बॉयल एग होना चाहिए और इसमें कट लगा लेना है। ये मैंने छः लिए हैं और जैसे ही फ्राई करने डाला है तो इसमें डाल लिया है हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। और इसमें अच्छा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई किया है। आप देख रहे होंगे कलर कितना अच्छा आया है। तो बस इसे एक एक करके निकाल लेना है। हार्ड बॉयल एग को कट लगाकर या आप फोक की मदद से इसे प्रिक करके ही फ्राई कीजिए। अब हमें ग्रेवी तैयार करनी है, जिसके लिए इसी पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल और ऐड किया है। और अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, तीन से चार लौंग, हाफ टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, साथ में हाफ टेबल स्पून साबुत काली मिर्च डाली है। दो साबुत लाल मिर्च डाल लेना है और एक इसमें तेज़पत्ता भी डाल लेना है। ऐसे ही इसमें क्रैकर आने लगे तब दो मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप करके इसमें डालना है और लाइट पिंक होने तक फ्राई करना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है। कलर लाइट पिंक हो गया है तो अब इसमें one tablespoon ginger garlic paste डालना है और कुछ सेकंड के लिए इसे सॉटे कर लेना है और फिर इसमें अब कुछ पाउडर मसाले डालने हैं। तो वन टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली है और इसे कुछ सेकंड के लिए भून लिया है। जब आप पाउडर मसाले इसमें डालें तो गैस की फ्लेम लो रखें, वरना ये मसाले जल जाएंगे। और अब मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप करके डाला है, बिल्कुल रफली चॉप करना है और इसे भी हमें एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। में मैंने वन टेबल स्पून नमक डाला है, तो नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए, साथ में कसूरी मेथी भी डाल ली है। जैसे ही प्याज टमाटर सारे मसाले अच्छे से भुन जाएं, इसमें हमें हाफ कप पानी डालना है ताकि ये थोड़े से कुक हो जाए और मैशी हो जाए। पानी डालने के बाद एक से दो मिनट तक इन मसाले को कुक करना है जब तक ये मैशी ना हो जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैशी हो गए हैं और ग्रेवी जैसी कंसिस्टेंसी बन गई है। तब इसमें हमें ये फ्राई किए हुए एग डाल लेने हैं।
इस अंडा दो प्याज़ा को बनाना इतना आसान है कि पाँच से सात मिनट में आप इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस सारे मसालों के साथ अंडे को हमें एक से दो मिनट तक के लिए कुक करना है। तो इसमें हाफ़ कप पानी डाल लेना है ताकि थोड़ी ग्रेवी बन जाए और फिर इसमें थोड़ा गरम मसाला पाउडर डाल करके इसे हमें दो मिनट के लिए कुक करना है। जब तक ये कुक हो रहा है, हमें एक पैन लेना है और इसमें वन टेबल स्पून के करीब हमें कुकिंग ऑयल लेनी है और इसमें हमें प्याज के पेटल्स जो मैंने क्यूब शेप में कट किया है और एक मीडियम साइज़ के टमाटर उसे भी मैंने क्यूब शेप में कट किया है। इसे बस हल्का सा कलर आने तक फ्राई करना है। सेकेंड के बाद प्याज में जैसे ही लाइट कलर आ जाएगा, इसे हमें ट्रांसफ़र कर लेना है इस कुक किए हुए एग में। और ये देखिए फ्रेंड्स, अंडा दो प्याज़ा बनकर तैयार हो गया है। आप देख रहे होंगे इसकी ग्रेवी कितनी परफेक्ट बनी है। तो अब इसके ऊपर गार्निशिंग कर ली है मैंने बारीक कटा हरा धनिया से और ये सर्व करने के लिए रेडी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, परफेक्ट dhaba style anda do pyaza बनकर तैयार हो गया है। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट आया है। इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए roti या पराठे के साथ, इतना ज़बरदस्त लगता है खाने में। मेरी बेटी तो इसे खाकर बहुत खुश हो गई। आप भी बनाइए और आप भी अपने बच्चों को और घर में अपनी फैमिली को खिलाइए। देखिए उनको भी कितना पसंद आने वाला है। कैसी लगी आपको मेरी ये अंडा दो प्याज़ा की रेसिपी, मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा और मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा।